हेलो दोस्तों, welcome back our YouTube channel. जैसे कि आप लोग स्क्रीन पर देख रहे हैं, crsu university के जो बीएड के reappear के स्टूडेंट और मर्सी चांस के स्टूडेंट है और एमपीएस के रेगुलर के स्टूडेंट है, उनकी डेट शीट आ चुकी है। डेट शीट तो आ चुकी है, लेकिन बच्चों के सामने एक प्रॉब्लम आके खड़ी हो गई है। प्रॉब्लम ये है कि बीएड के साथ साथ सीटेट के जो एग्जाम की डेट शीट है वो भी आ चुकी है। ठीक है, अभी दिक्कत ये आ रही है कि जैसे सीटेट का जो एग्ज़ाम है, चौदह का एग्ज़ाम है, सॉरी ग्यारह का एग्ज़ाम है सीटेट का, उसके बाद तेरह का भी एग्ज़ाम है सीटेट का, उसके बाद सत्रह का भी एग्ज़ाम सीटेट का, अठारह का भी, उन्नीस का भी। ठीक है, तो ये जो पांच एग्ज़ाम की डेट है, इसी में बीएड के एग्ज़ाम की भी डेट है। जैसे कि आप लोग देख रहे होंगे स्क्रीन पर, ग्यारह का भी B Ed first and second year का एग्ज़ाम है, उसके बाद तेरह का भी एग्ज़ाम है, उसके बाद चौदह का जो एग्ज़ाम है वो है, लेकिन क्या है वो सीटेट के एग्ज़ाम में डेट नहीं है सोलह का, तो चौदह का बच्चे दे पाएंगे। सोलह का भी बच्चे दे सकते हैं क्योंकि सोलह का एग्ज़ाम की डेट भी बीएड इसमें नहीं है। ठीक है, दूसरी बात, उसके बाद इसमें जो सत्रह, अठारह और उन्नीस का जो एग्ज़ाम है B Ed first and second year का, ये बच्चे देने में कुछ बच्चे असमर्थ हो जाएंगे क्योंकि सत्रह, अठारह और उन्नीस को सीटेट के भी एग्ज़ाम है। तो बच्चे, हमारे बच्चों की तरफ से यूनिवर्सिटी को ये रिक्वेस्ट है, या तो ये एग्ज़ाम पोस्टपोन किए जाएं ताकि बच्चे सीटेट का भी एग्ज़ाम दे पाएँ और उनको कोई प्रॉब्लम ना हो पाए। ठीक है, और दूसरी बात, या इनका कुछ ऐसा सॉल्यूशन दिया जाए ताकि बच्चे अपना कुछ न कुछ ऐसा कर सके जिसमें आप B Ed first and second year का दोनों का एग्जाम दे लें। और दूसरी बात, आप लोगों को भी पता मर्सी चांस की जो फीस रहती है वो पंद्रह हज़ार प्लस लेट फीस के साथ अगर किसी ने भरी होगी सत्रह हज़ार मैक्सिमम फीस भरी होगी, तो वो फीस क्या है, थोड़ी हाई है, हाई अमाउंट हो जाता है। इससे बच्चे क्या है, हर परिवार के बच्चे रहते हैं इसमें, तो वो भर नहीं पाते बार बार, क्या पता फिर कब एग्ज़ाम देने का टाइम मिलेगा, कब एग्ज़ाम का फॉर्म फिल होगा। तो इसलिए रिक्वेस्ट ये है कि या तो बीएड के एग्ज़ाम पोस्टपोन किए जाए। देखो दूसरी बात, बीएड का एग्ज़ाम पोस्टपोन होने पे ही बच्चों एग्ज़ाम दे पाएंगे। तो रिक्वेस्ट ये हमारी यूनिवर्सिटी के बच्चों की तरफ से कि या तो एग्ज़ाम पोस्टपोन किए जाए, क्योंकि बच्चे कहीं बिहार से हैं, कोई उत्तराखंड से हैं, तो आने जाने में असमर्थ हो पाएंगे। तो ये चीज़ है, ये प्रॉब्लम आ रही है सभी बच्चों को। तो हमारी यूनिवर्सिटी की तरफ से हाथ जोड़ के विनम्र प्रार्थना है कि जितने भी वीसी साहब हैं, वीसी साहब हैं, जितने बच्चों की प्रॉब्लम है उन सभी के बच्चों प्रॉब्लम को सुना जाए और ये क्या है, डेट को, डेट शीट को आगे किया जाए या पोस्टपोन किया जाए। ठीक है, हमारी भी रिक्वेस्ट यही रहेगी। तो crsu university related हर एक अपडेट जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर ले। जो नए स्टूडेंट आए वो हमारे साथ जुड़े, ताकि आप लोगों के सपोर्ट से कमेंट सेक्शन में कमेंट करिए जिस जिस स्टूडेंट का सीटेट का एग्जाम है, ताकि आप लोगों के जितना सपोर्ट मिलेगा उतना जल्दी आप लोगों के पोस्टपोन होने की संभावना उतनी ज़्यादा रहेगी। और crsu university से रिलेटेड हर एक अपडेट जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन के बटन को प्रेस कर ले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कोई नई इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।